नमस्कार, आज की इस खास पेशकश में मैं ऐश्वर्या आप सभी का स्वागत करती हूं, जहां आप देख रहे हैं देश प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास खबरें। शिवसेना सांसद संजय राउत ने तंज कसते हुए कहा कि जिन लोगों ने जीवन भर बाला साहेब ठाकरे को तकलीफ दी, आज वही लोग उनका वीडियो क्लिप वायरल कर रहे हैं। तो उधर अयोध्या जाने से पहले ही राज ठाकरे एक मुश्किल में फंस गए हैं। सांसद बृजभूषण सिंह ने उत्तर भारतीयों को अपमानित करने के मामले में पहले माफी मांगने के लिए कहा है। वहीं महाराष्ट्र पुलिस ने अदालत से राज ठाकरे के खिलाफ एफआईआर दर्ज करने की अनुमति मांगी है। इस बीच खबर है कि सांसद नवनीत राणा 12 दिन जेल में बिताने के बाद लीलावती अस्पताल में भर्ती है। आरोप है कि जेल में उनका इलाज नहीं करवाया गया। तो शत्रुघ्न सिन्हा के बेटे लव सिन्हा ने बिग बॉस 5 कंटेस्टेंट पूजा मिश्रा के सनसनीखेज दावों पर प्रश्न चिन्ह लगाते हुए कहा है कि घिनौने आरोप लगाने से साबित होता है कि वह महिला दिमागी तौर पर स्थिर नहीं है। प्रदेश की इन पांच बड़ी और खास खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ।
शिवसेना सांसद संजय राउत ने राज ठाकरे पर जोरदार पलटवार किया है। उन्होंने कहा कि जिन लोगों ने जीवन भर बाला साहेब ठाकरे को तकलीफ दी, आज वही लोग उनका वीडियो क्लिप वायरल कर रहे हैं। बाला साहेब ठाकरे ने एक व्यंग्य चित्रकार के रूप में जो क्रांति की है, उसे शब्दों में बयान करना काफ़ी मुश्किल है। उनके हाथ में अगर ब्रश नहीं होता तो शिवसेना का आंदोलन यहाँ तक नहीं पहुँचता। जो मशाल उन्होंने जलाई थी वह आपको दिखाई ही नहीं पड़ती। हालांकि अब कुछ लोग महाराष्ट्र को खत्म करने पर तुले हुए हैं। राज पर निशाना साधते हुए राउत ने कहा कि बीते पंद्रह सालों में महाराष्ट्र में लाउडस्पीकर की वजह से किसी को तकलीफ नहीं हुई, लेकिन अब जब उद्धव ठाकरे मुख्यमंत्री बन गए, लोगों को इससे तकलीफ होने लगी। राव साहेब दानवे के मुख्यमंत्री पद को लेकर दिए बयान पर भी संजय राउत ने जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि महाराष्ट्र में किसको मुख्यमंत्री बनाना है यह जनता तय करेगी। फिलहाल महाराष्ट्र का मुख्यमंत्री शिवसेना तय करेगी। महाराष्ट्र में आप किसी प्रकार का जहर न घोलने की कोशिश करें। महाराष्ट्र किसी भी जात पात, धर्म या मजहब को नहीं मानता। किरीट सोमैया पर भी राउत ने निशाना साधा है। उन्होंने कहा कि अगले पाँच दिनों में किरीट सोमैया जेल के सलाखों के पीछे होंगे, क्योंकि सोमैया ने आईएनएस विक्रांत के नाम पर पैसे जमा किए और उसका घोटाला किया। दो दिन में चार्जशीट फाइल होगी और उसके बाद वह जेल जाएंगे। महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना के प्रमुख राज ठाकरे पाँच जून को अयोध्या जाने का ऐलान कर चुके हैं। इसके लिए मनसे कार्यकर्ताओं ने विशेष तैयारी भी की है। इस बीच सांसद बृजभूषण सिंह अचानक सामने आ गए हैं। उनका कहना है कि उत्तर भारतीयों को अपमानित करने के मामले में पहले राज ठाकरे को माफी मांगनी होगी, इसके बाद ही वे अयोध्या में प्रवेश कर पाएंगे, अन्यथा उन्हें हम अयोध्या में प्रवेश नहीं करने देंगे। स्थानीय भाजपा सूत्रों ने भी इसकी मौखिक पुष्टि की है। सूत्रों के अनुसार सांसद ने यह भी कहा है कि ठाकरे परिवार का मंदिर आंदोलन में किसी भी प्रकार का योगदान नहीं है। बता दें कि बृजभूषण सिंह यूपी के बहराइच जिले की कैसरगंज लोकसभा सीट से बीजेपी के सांसद है। वे अब तक छह बार लोकसभा सदस्य निर्वाचित हो चुके हैं। वर्ष उन्नीस में मंदिर आंदोलन को लेकर गिराए गए विवादित ढांचे में 40 आरोपी थे, जिसमें सांसद बृजभूषण सिंह भी शामिल थे। राम जन्मभूमि आंदोलन में शुरुआत से ही सक्रिय रहे। उन्हें लालकृष्ण आडवाणी जैसे दिग्गज नेताओं का साथ मिला, जेल भी गए। उस दौरान वे लोकसभा सीट से पहली बार सांसद चुने गए थे। बाद में व्यक्तिगत नाराजगी के कारण पार्टी बदलकर सपा ज्वाइन कर बहराइच की कैसरगंज सीट से लोकसभा का चुनाव लड़ा और जीत हासिल की। लेकिन सपा में उनके वैचारिक मतभेद शुरू हो गए और वह दोबारा बीजेपी में वापस शामिल हो गए। वर्तमान में वह भारतीय कुश्ती संघ के अध्यक्ष भी है। उनके ऐलान के बाद मनसे की ओर से कोई आधिकारिक बयान नहीं आया है। महाराष्ट्र में चल रहे लाउडस्पीकर विवाद के बीच बॉम्बे हाईकोर्ट में याचिका दायर की गई है, जिसमें अपील की गई है कि कोर्ट महाराष्ट्र सरकार और महाराष्ट्र पुलिस को मनसे प्रमुख राज ठाकरे के खिलाफ एफआईआर दर्ज करने का निर्देश दे। याचिका में कहा गया है कि राज ठाकरे के खिलाफ देशद्रोह और सामाजिक सद्भाव बिगाड़ने का मामला दर्ज होना चाहिए। उन्होंने एक मई को औरंगाबाद रैली में जिस तरह से बयान दिया है, उनके खिलाफ केस दर्ज करने के लिए कोर्ट को प्रदेश सरकार और पुलिस को निर्देश देना चाहिए। याचिका को पुणे के एक एक्टिविस्ट हेमंत पाटिल ने दायर किया है। माना जा रहा है कि कोर्ट आज इस पर आपात सुनवाई कर सकती है। याचिका में पाटिल ने कहा कि राज ठाकरे ने एक मई को औरंगाबाद में एक रैली की। इस रैली में उन्होंने एनसीपी नेता शरद पवार के खिलाफ बयान दिया, जिससे उनकी पार्टी के कार्यकर्ताओं में तनाव बढ़ सकता है और प्रदेश की शांति व्यवस्था भंग हो सकती है। लिहाजा इस मामले में मनसे चीफ के खिलाफ केस दर्ज होना चाहिए और उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। बता दें कि राज ठाकरे ने एक मई की रैली में कहा था कि एनसीपी नेता ने महाराष्ट्र को जाति के आधार पर बांटा। यही नहीं, राज ठाकरे ने शरद पवार को नास्तिक तक कह डाला। उन्होंने कहा था, शरद पवार किसी भगवान को नहीं मानते। इस पर राकापा ने रोष जताया था। अमरावती से निर्दलीय सांसद नवनीत राणा 12 दिन जेल में बिताने के बाद लीलावती अस्पताल में भर्ती है। आरोप है कि जेल में बीमार नवनीत राणा का इलाज नहीं करवाया गया। तलोजा जेल से रिहा होकर पति रवि राणा अस्पताल पहुंचे तो उन्हें देखकर नवनीत राणा रो पड़ी। मातोश्री पर हनुमान चालीसा पढ़ने से रोकने के केस में नवनीत राणा को जेल भेजा गया था। बारह दिन बाद जेल की सलाखों से रिहा हुई निर्दलीय सांसद नवनीत राणा मुंबई के लीलावती अस्पताल में शिफ्ट हो गई है। रिहाई के बाद कार से निकली नवनीत राणा स्पॉन्डिलाइटिस के चलते बार बार अपने गर्दन को पकड़े दिखी। नवनीत को मेडिकल चेकअप के लिए लीलावती अस्पताल लाया गया था, जहां पर जांच के बाद उन्हें भर्ती कर लिया गया है। इससे पहले अस्पताल के अंदर वह डॉक्टरों को अपनी परेशानी बताती हुई दिख रही थी, जिसका वीडियो नवनीत राणा की टीम ने जारी किया था। दरअसल नवनीत राणा और उनके पति रवि राणा ने घोषणा की थी कि वे महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे के निजी आवास मातोश्री के बाहर हनुमान चालीसा का पाठ करेंगे। इस घोषणा के बाद शिवसेना के कार्यकर्ताओं में उबाल आ गया, जिससे तनाव पैदा हो गया। बाद में राणा दंपत्ति ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के अगले दिन शहर के दौरे का हवाला देते हुए अपनी योजना से पीछे हटने की घोषणा कर दी थी। पुलिस ने राणा दंपत्ति पर राजद्रोह और विभिन्न समूहों के बीच दुश्मनी को बढ़ावा देने सहित अन्य आरोपों के लिए केस दर्ज किया था। विशेष अदालत ने राणा दंपत्ति को शर्तों के साथ जमानत दी है।
Bigg Boss five contestant Pooja Mishra के सनसनीखेज दावों पर शत्रुघ्न सिन्हा के बेटे लव ने ट्वीट किया है। उन्होंने लिखा है कि मेरे परिवार के खिलाफ ऐसे आरोप लगाने से साबित होता है कि वह महिला दिमागी तौर पर स्थिर नहीं है। उन्होंने पूजा मिश्रा के दावों को पब्लिश करने वाले मीडिया हाउसेस को भी खरी खोटी सुनाई है। बता दें कि पूजा मिश्रा ने आरोप लगाया था कि शत्रुघ्न सिन्हा और उनके परिवार ने सेक्स स्कैम शुरू किया था। पूजा ने एक इंटरव्यू में दावा किया था कि बेहोशी की हालत में उनकी वर्जिनिटी बेची गई, इससे पैसे कमाए और सोनाक्षी सिन्हा को स्टार बनाया। लव सिन्हा ने लिखा है कि सामान्य तौर पर इंटरनेट पर चल रही ऐसी बकवास का मैं जवाब नहीं देता, लेकिन मुझे लगता है कि गैर जिम्मेदार एडिटर जिसने इस स्टोरी को अप्रूव किया, उसे एहसास होना चाहिए कि ऐसे आर्टिकल के लिए जो कि झूठा और वाहियात है, उनके खिलाफ भी मानहानि का केस हो सकता है। पूजा मिश्रा ने शत्रुघ्न सिन्हा की वाइफ पूनम पर भी आरोप लगाए थे कि वह उनसे जलती है और काला जादू किया है। मीडिया के साथ बातचीत में पूजा मिश्रा ने दावा किया था कि उनके पिता इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में थे, उनकी शत्रुघ्न सिन्हा के बीच अच्छी दोस्ती थी। पूजा ने आरोप लगाया था कि शत्रुघ्न के परिवार ने उनके पिता से सौ करोड़ रुपए लिए थे। यही नहीं, बेहोशी की हालत में मेरी वर्जिनी ट्रेड करके पैसे बनाए, सोनाक्षी सिन्हा को स्टार बनाया है। वो तो फैशन डिजाइनर बनने वाली थी, अचानक बॉलीवुड में कहाँ से आ गई।
इलाहाबाद हाईकोर्ट ने एक अहम फैसले में कहा कि लाउडस्पीकर पर अजान मौलिक अधिकार नहीं है, तो भारतीय सेना सीमा पर चौकसी के लिए छोटे आकार के ड्रोन खरीदने की तैयारी कर रही है। वहीं हरियाणा के करनाल में चार संदिग्ध आतंकियों के पकड़े जाने के बाद बड़ी खबर ये सामने आ रही है कि आईएसआई भारत में खालिस्तान आंदोलन के विस्तार की कोशिश कर रहा है। इसी बीच परिसीमन के बाद अब जम्मू कश्मीर में चुनाव का रास्ता साफ हो गया है। इस वर्ष के अंत में हिमाचल प्रदेश और गुजरात में विधानसभा के चुनाव होने हैं। उस समय वहां भी चुनाव कराए जा सकते हैं। तो उधर बाबा केदारनाथ के पट छह महीने बाद खुल गए हैं। इस बार क्षमता से ज्यादा श्रद्धालुओं के पहुंचने से अफरा तफरी का माहौल बन गया है। हजारों श्रद्धालुओं को गौरी कुंड पर ही रोकना पड़ा। देश भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ।
उत्तर प्रदेश में धार्मिक स्थलों से लाउडस्पीकरों को उतारे जाने के फैसले पर हाईकोर्ट से भी मुहर लग गई है। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने कहा है कि लाउडस्पीकर पर अजान मौलिक अधिकार नहीं है। इस अहम टिप्पणी के साथ कोर्ट ने बदायूं के एक मौलवी की ओर से दाखिल याचिका को खारिज कर दिया है। कोर्ट का यह फैसला ऐसे समय पर आया है जब योगी सरकार के आदेश पर यूपी में धार्मिक स्थलों से एक लाख से अधिक लाउडस्पीकर उतारे गए हैं और इससे कहीं अधिक की आवाज़ को कम कर दिया गया है। भारी संख्या में लोग खुद आगे आकर धार्मिक स्थलों से लाउडस्पीकर उतार रहे हैं। इस बीच बदायूं की नूरी मस्जिद के मुतवल्ली इरफान की ओर से दायर याचिका को जस्टिस विवेक कुमार बिरला और जस्टिस विकास की बेंच ने खारिज कर दिया है। इरफान ने अजान के लिए लाउडस्पीकर लगाने की इजाज़त मांगते हुए एसडीएम तहसील बिसौली को आवेदन दिया था।
एसडीएम की ओर से इसे खारिज करने के बाद इरफान ने हाईकोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया था। इरफान ने कोर्ट से मांग की थी कि सरकार और प्रशासन को मस्जिद में लाउडस्पीकर माइक लगाने की इजाज़त देने के निर्देश दिए जाए। उसने यह भी दलील दी कि एसडीएम का फैसला अवैध है और उसके मौलिक अधिकारों का हनन है। कोर्ट ने इरफान की दलीलों को खारिज करते हुए कोर्ट ने कहा कि कानून तय हो चुका है कि मस्जिद पर लाउडस्पीकर का इस्तेमाल मौलिक अधिकार नहीं है। कोर्ट ने इरफान के तर्कों को अस्वीकार करते हुए याचिका को खारिज कर दिया। पाकिस्तान और चीन से तल्ख रिश्तों के बीच भारतीय सेना सीमा पर चौकसी लगातार बढ़ा रही है। अब खबर है कि रक्षा मंत्रालय भी बॉर्डर पर निगरानी के लिए छोटे आकार के ड्रोन खरीदने की तैयारी कर रही है। इसके संबंध में मंत्रालय की तरफ से प्रक्रिया भी शुरू की जा चुकी है। सरकार दो तरह के ड्रोन खरीदने पर विचार कर रही है। इनमें से एक को 4000 मीटर से ज़्यादा की ऊंचाई पर तैनात किया जाएगा, तो वहीं दूसरे वर्जन को 4000 मीटर से कम ऊंचाई पर तैनात किया जाएगा, जो चारों तरफ नज़र बनाए रख सके। भारतीय वेंडर्स को औपचारिक रूप से रिक्वेस्ट फॉर इंफॉर्मेशन भेज दी गई है। इसे टेंडर प्रक्रिया का पहला चरण कहा जाता है। सूत्रों ने बताया कि सेना ऐसा ड्रोन चाहती है जिसका वजन 10 किलोग्राम हो, इसमें वीडियो कैमरा और नाइट सेंसर हो और यह 5 किलोमीटर की रेंज में उड़ान भर सके। सेना में इन्हें टेक्निकल ड्रोन्स कहा जाता है, जो सटीक तस्वीरें और वीडियो उपलब्ध कराते हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार इन ड्रोन्स का वजन इतना ही होना चाहिए जो ऊंचाई की तेज हवा का सामना कर सके और 5500 मीटर पर लॉन्च हो सके। साथ ही ये ज़मीन से 500 मीटर पर उड़ सके। सियाचिन और लद्दाख में सब सेक्टर नॉर्थ में ज़्यादातर चोटियों की ऊंचाई 18,000 फीट से ज़्यादा है और यही हाल हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश का है। हरियाणा के करनाल में चार संदिग्ध आतंकियों के पकड़े जाने के बाद पाकिस्तान से जुड़ी एक बड़ी खबर सामने आई है। कहा जा रहा है कि इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस भारत में खालिस्तान आंदोलन के विस्तार की कोशिश कर रहा है। इसी प्रयास को ध्वस्त करते हुए गुरुवार को हरियाणा और पंजाब पुलिस ने संयुक्त कार्रवाई कर बड़ी आतंकी साजिश को नाकाम किया था। पकड़े गए आतंकी तेलंगाना में विस्फोटक पहुंचाने की तैयारी कर रहे थे। रिपोर्ट्स के अनुसार ये हथियार ड्रोन के जरिए पाकिस्तान से फिरोजपुर भेजे गए थे। खुफिया नोट से पता चला है कि आईएसआई भारत के अन्य हिस्सों में खालिस्तान आंदोलन का विस्तार करना चाहता है। नोट के अनुसार नया प्रमुख नदीन अंजुम भारत में अशांति फैलाने के लिए सिख अलगाववादियों का सहारा लेना चाहता है। अंजुम ने रंजीत सिंह नीता और वाधवा सिंह बब्बर समेत सभी खालिस्तानी नेताओं से लाहौर में कहा है कि भारत में हथियारों बांटने के लिए पंजाब के गैंगस्टर को संगठित करे। गुरुवार को करनाल में पकड़े गए चार लोग भी ड्रोन के जरिए हथियार भेजे जाने वाले समूह का हिस्सा है। दरअसल आईएसआई चाहता है कि वाधवा सिंह और रिंदा आरडीएक्स के इस्तेमाल से धमाका करे और अशांति के लिए कुछ स्थानीय नेताओं को मारे तथा हिंदू सिख और हिंदू मुस्लिम तनाव बढ़ाने के मौके तलाशे।
जम्मू कश्मीर में परिसीमन की प्रक्रिया पूरी होने के बाद अब यह विधानसभा चुनाव कराने का रास्ता साफ हो गया है। इस वर्ष के अंत में हिमाचल प्रदेश और गुजरात में विधानसभा के चुनाव होने हैं। ऐसे में माना जा रहा है कि इन राज्यों के साथ ही जम्मू कश्मीर में भी चुनाव हो सकते हैं। गृहमंत्री अमित शाह ने हाल ही में कहा था कि राज्य में परिसीमन प्रक्रिया पूरी होने के बाद जम्मू कश्मीर में चुनाव कराए जाएंगे। राज्य में वर्ष 2018 से निर्वाचित सरकार नहीं है, यहाँ केंद्र सरकार का शासन है। हालांकि चुनाव कराने के बारे में अधिकृत तौर पर फिलहाल कुछ नहीं कहा गया है, लेकिन राज्य में चुनाव नहीं कराने का अब कोई कारण नजर नहीं आ रहा है। जानकारों के अनुसार परिसीमन के बाद विधानसभा का गणित सामान्य स्थिति में पहुंच गया है, यानी अब छह माह के अंदर चुनाव करवाने की बाध्यता होगी। यह छह माह की अवधि अक्टूबर में समाप्त होगी। ऐसे में हिमाचल प्रदेश और गुजरात के चुनावों को थोड़ा पहले खिसकाकर उन्हें जम्मू कश्मीर के साथ करवाए जाने की प्रबल संभावना है। वहीं निर्वाचन आयोग के सूत्रों ने भी कहा कि अब जम्मू कश्मीर में चुनाव कराने के रास्ते में कोई बाधा नहीं है, वह राज्य में चुनाव कराने को तैयार है। जहां तक सुरक्षा व्यवस्था का सवाल है तो 2019 के बाद से जम्मू कश्मीर में सुरक्षा की स्थिति सुधरी है, आतंकी घटनाओं में कमी आई है। बाबा केदारनाथ के पट छह महीने बाद खुल गए हैं। शुभ मुहूर्त के मुताबिक छह बजकर पच्चीस मिनट पर वैदिक मंत्रोच्चार के साथ मंदिर के कपाट खोले गए, जिसके बाद रावल यानी मुख्य पुजारी ने बाबा की डोली लेकर मंदिर में प्रवेश किया। इस मौके पर दस हजार श्रद्धालुओं के साथ उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी भी मौजूद रहे। मंदिर प्रांगण को 10 क्विंटल फूलों से सजाया गया है। इससे पहले गुरुवार को ही केदारनाथ में श्रद्धालुओं का सैलाब उमड़ पड़ा था। 2020 में कोरोना महामारी फैलने के बाद से यहाँ भक्तों को दर्शन की इजाज़त नहीं थी। हर साल कपाट खुलते थे और बाबा की पूजा आरती की जाती थी। इस बार क्षमता से ज़्यादा श्रद्धालुओं के पहुंचने से अफरा तफरी का माहौल बन गया, जिसके बाद हजारों श्रद्धालुओं को गौरीकुंड पर ही रोक दिया गया। हालांकि शुक्रवार सुबह सभी को केदारनाथ जाने की अनुमति दे दी गई। मान्यता है कि बाबा केदारनाथ जगत कल्याण के लिए छह महीने समाधि में रहते हैं। मंदिर के कपाट बंद होने के अंतिम दिन चढ़ावे के बाद सवा क्विंटल भभूति चढ़ाई जाती है। कपाट खुलने के साथ ही बाबा केदार समाधि से जागते हैं। इसके बाद भक्तों को दर्शन देते हैं। केदारनाथ उत्तराखंड के चार धामों में तीसरे नंबर पर है। ये मंदिर बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक है। महाभारत काल में यहाँ शिवजी ने पांडवों को बेल के रूप में दर्शन दिए थे। यह मंदिर करीब तीन हजार पाँच सौ इक्यासी वर्ग मीटर की ऊंचाई पर स्थित है और गौरीकुंड से करीब 16 किलोमीटर दूरी पर है। मान्यता है कि आठवीं नौवीं सदी में आदिगुरु शंकराचार्य ने इस मंदिर का निर्माण करवाया था।
जम्मू कश्मीर में भारत के परिसीमन कराए जाने पर पाकिस्तान आग बबूला हो गया है। तो पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान सत्ता गंवाने के बाद भारत के खिलाफ और जहर उगल रहे हैं। वहीं यहूदियों के खिलाफ रूस के विदेश मंत्री सर्गेई लावरोव की अपमानजनक टिप्पणी के कारण पुतिन को इजरायली प्रधानमंत्री नफ्ताली बेनेट से माफी मांगनी पड़ी है। तो उधर अमेरिका ने दावा किया है मारियोपोल और उसके आसपास अब दो सामरिक टुकड़ियों के बराबर या लगभग 2000 रूसी सैनिक ही रह गए हैं।
इस बीच चिंता का कारण ये भी है कि उत्तर कोरिया वर्ष 2022 के 124 दिनों में 14 बैलिस्टिक मिसाइलों का परीक्षण कर चुका है। दुनिया भर की इन पांच बड़ी और खास खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ।
जम्मू कश्मीर में भारत के परिसीमन कराए जाने पर पाकिस्तान आग बबूला हो गया है। पाकिस्तान के विदेश मंत्रालय ने भारत के प्रभारी राजदूत को तलब करके परिसीमन पर आपत्ति दर्ज कराई है। पाकिस्तान सरकार ने कहा कि वह भारत के कश्मीर पर परिसीमन आयोग की रिपोर्ट को खारिज करता है। पाकिस्तान ने दावा किया कि इस आयोग का उद्देश्य कश्मीर में मुस्लिमों को नागरिकता से वंचित करना और उन्हें कमजोर करना है। इस प्रयास के जरिए भारत 5 अगस्त 2019 को उठाए गए अपने कदमों को केवल वैधानिक आधार देना चाहता है। बता दें कि इस दिन भारत ने कश्मीर के विशेष दर्जे को खत्म करके अनुच्छेद 370 के ज़्यादा प्रावधानों को समाप्त कर दिया था। पाकिस्तानी विदेश मंत्रालय ने कहा कि इस कदम के पीछे भारत सरकार की गुप्त योजना छिपी हुई है। भारत ने परिसीमन के नाम पर विधानसभा क्षेत्रों को फिर से डिजाइन किया है ताकि मुस्लिमों की बढ़त को कम किया जा सके। यह भारत के उस दावे को खारिज करता है जिसमें कहा गया था कि परिसीमन को स्थानीय जनसंख्या को सशक्त बनाने के लिए अंजाम दिया जा रहा है। पाकिस्तान की शहबाज शरीफ सरकार ने दावा किया कि वास्तविकता में नई चुनावी सीमा जम्मू कश्मीर के लोगों को कमजोर, अधिकारहीन करेगी और बांटेगी। पाकिस्तान ने बीजेपी और आरएसएस पर भी निशाना साधा और कहा कि भारत की ओर से मुस्लिमों का नुकसान करके हिंदुओं के प्रतिनिधित्व को बढ़ाने के लिए कोई भी अवैध, एकतरफा और शरारतपूर्ण प्रयास लोकतंत्र के मानकों, नैतिकता और अंतर्राष्ट्रीय कानूनों का मजाक है। पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान सत्ता गंवाने के बाद भारत के खिलाफ लगातार जहर उगल रहे हैं। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ को वह लगातार लुटेरा कहकर हमला कर ही रहे हैं, लेकिन भारत को भी कोसने का कोई मौका नहीं छोड़ रहे हैं। इस बार उन्होंने बॉलीवुड पर निशाना साधते हुए उसे एक गंदा बता दिया है। इमरान ने कहा कि बॉलीवुड के कारण भारत का फैमिली सिस्टम कमजोर हुआ है और हमें इसे अपने यहाँ नहीं होने देना है। हालांकि अपने भारत सरकार की विदेशी नीति की एक बार फिर तारीफ की। उन्होंने कहा कि भारत शुरू से ही गुटनिरपेक्ष रहा है। हम शुरू में ही भारत से डरकर अमेरिका की गोद में जा बैठे। इमरान खान से जब पूछा गया कि भारत ने अपनी सॉफ्ट पावर पूरी दुनिया में फैलाई है जिससे उनकी इज्जत है, पाकिस्तान ऐसा क्यों नहीं कर सकता, इस पर इमरान खान ने कहा कि आज दुनिया भारत की इज्जत इसलिए करती है क्योंकि उन्होंने अपनी इज्जत करवाई। यूरोपीय यूनियन के राजदूत की हिम्मत नहीं है कि वह भारत में खड़े होकर ये कह दे कि आप यूक्रेन का साथ दे, क्योंकि उन्हें पता है कि तुरंत रिएक्शन आएगा और हर त-, और हर तरफ से आएगा। भारत में विपक्ष भी अपनी सरकार के साथ इस मामले में साथ खड़ा हो जाएगा और लोग भी, क्योंकि उन्हें अपनी संप्रभुता प्यारी है। हमारे यहाँ देश में एक धड़ा अमेरिका के ही साथ खड़ा रहेगा।
यूक्रेन युद्ध के बीच रूस के विदेश मंत्री सर्गेई लावरोव के यहूदियों के खिलाफ अपमानजनक टिप्पणी के कारण अब राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन को इजरायली प्रधानमंत्री नफ्ताली बेनेट से माफी मांगनी पड़ी है। रूसी विदेशी मंत्री लावरोव के जर्मन तानाशाह एडोल्फ हिटलर के अंदर यहूदी खून बताए जाने पर इजराइल बुरी तरह से भड़क गया था। लावरोव ने इटली के एक news channel को दिए साक्षात्कार में कहा था कि रूस ने यूक्रेन को नाजी विचारधारा से मुक्त कराने के लिए हमला किया है। लावरोव ने यह टिप्पणी ऐसे समय पर की जब यूक्रेन युद्ध में इजराइल पुतिन और जेलेंस्की के बीच एक मध्यस्थ की भूमिका निभा रहा है। यही नहीं, रूस के कई अमीर पश्चिमी देशों के प्रतिबंध लगाए जाने के बाद अब इजराइल में शरण लिए हुए है। रूसी राष्ट्रपति पुतिन ने फोन पर इजराइल के पीएम से माफी मांगी, जिसे बेनेट ने स्वीकार कर लिया। बेनेट के कार्यालय ने एक बयान जारी करके कहा कि प्रधानमंत्री बेनेट ने पुतिन के लावरोव के बयान के लिए माफी को स्वीकार कर लिया है। इस बीच जेलेंस्की ने कहा है कि क्यों किसी भी ऐसे समझौते पर सहमत नहीं होगा जिससे रूस के साथ संघर्ष जारी रहे। हम फ्रोजन कॉन्फ्लिक्ट के लिए समझौता नहीं करेंगे। मैं इसके खिलाफ हूँ। हमारे पास निश्चित रूप से ऐसा कोई दस्तावेज नहीं होगा। जेलेंस्की ने कहा कि मिन्स्क समझौता, जिसके चलते कई साल पहले डोनबास क्षेत्र में संघर्ष कम हुआ था, अप्रभावी साबित हुआ। रूस मिन्स्क समझौते से पीछे हट गया जब उसने 24 फरवरी को यूक्रेन पर हमला किया। अमेरिका के रक्षा मंत्रालय के मुख्यालय पेंटागन ने कहा कि यूक्रेन के बंदरगाह शहर मारियुपोल के इर्द गिर्द मौजूद ज्यादातर रूसी बल क्षेत्र छोड़कर उत्तर की तरफ बढ़ गए हैं। अमेरिका ने दावा किया कि मारियुपोल और उसके आसपास अब दो सामरिक टुकड़ियों के बराबर या लगभग 2000 रूसी सैनिक ही रह गए हैं। पेंटागन के प्रवक्ता जॉन किर्बी ने बताया कि मारियुपोल पर रूस के हवाई हमले अब भी जारी है, लेकिन रूसी बलों को क्षेत्र पर नियंत्रण हासिल करने में कोई खास सफलता नहीं मिली है और मुख्य लड़ाई पूर्वी डोनबास इलाके में केंद्रित है। किर्बी ने कहा कि 9 मई का दिन करीब आने के बावजूद उन्हें रूस की कार्रवाई और गति में कोई अंतर नजर नहीं आया है। रूस 9 मई यानी द्वितीय विश्व युद्ध में नाजी जर्मनी पर तत्कालीन सोवियत संघ की जीत की तारीख को विजय दिवस के रूप में मनाता है। बताया जा रहा है कि रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन 9 मई को लाल चौक पर पारंपरिक सैन्य परेड में अपने संबोधन से पहले यूक्रेन में कोई बड़ी कामयाबी दर्ज करना चाहते हैं। किर्बी ने बताया कि अमेरिका का अब भी यही आकलन है कि रूसी सेना निर्धारित लक्ष्य से पीछे है और डोनबास में अपनी उम्मीद के हिसाब से प्रगति नहीं कर पा रही है। इससे पहले यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर जेलेंस्की ने कहा कि संघर्ष के 70 से अधिक दिनों में मास्को ने 400 से अधिक स्वास्थ्य संस्थानों पर हमला किया। उत्तर कोरिया वर्ष 2022 के 124 दिनों में 14 बैलिस्टिक मिसाइलों का परीक्षण कर चुका है। Centre for strategic international studies के अनुसार उत्तर कोरिया ने इस साल जनवरी में सात, फरवरी में एक, मार्च में चार, अप्रैल में एक और मई में अब तक एक परीक्षण किए है। उत्तर कोरिया के पास सत्रह तरह की बैलिस्टिक मिसाइलें हैं, जिनकी मारक क्षमता 1500 किलोमीटर से लेकर 13000 किलोमीटर से अधिक है। काउंसिल ऑन फॉरेन रिलेशंस के अनुसार उत्तर कोरिया तेजी से परमाणु हथियारों का जखीरा तैयार कर रहा है। उत्तर कोरिया के शासक किम जोंग उन के दादा किम इल सुंग ने उन्नीस से उन्नीस सौ अट्ठानवे के बीच 15 मिसाइलों का परीक्षण किया था। पिता किम जोंग इल ने 2006 से 2009 के बीच 16 परीक्षण किए थे। उनने 2012 में पहला परीक्षण किया। इसके बाद से मई 2022 तक कुल एक मिसाइलों का परीक्षण किया गया है। बीते 10 वर्षों में उनने हर वर्ष औसतन 14 मिसाइलों का परीक्षण किया है। अमेरिका के रिसर्च एंड डेवलपमेंट कॉरपोरेशन के अनुसार उत्तर कोरिया के पास 200 परमाणु हथियार है। 2027 तक उत्तर कोरिया के पास सैकड़ों बैलिस्टिक मिसाइलें होगी। यह देश हर साल 12 परमाणु हथियार बनाने में सक्षम है। इसकी बैलिस्टिक मिसाइलें अमेरिका, जापान और दक्षिण कोरिया तक मार सकती है। उत्तर कोरिया के मिसाइल परीक्षण की गति को देख जापान और दक्षिण कोरिया सहम गए हैं।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। कल फिर मिलेंगे, तब तक देखते रहिए VKB News. नमस्कार।